दोस्तों जस्ट अभी कुछ देर पहले एक कंपनी की तरफ से काफी बड़ा अनाउंसमेंट आ चुका है। एक कंपनी ने यहाँ पे धमाकेदार stock split अनाउंस कर दिया है टेन इस टू टू के रेशियो से। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इस स्टॉक के कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बता देता हूं। तो लास्ट वन मंथ के अंदर में स्टॉक ने लगभग थर्टी परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं, जो कि पिछले एक महीने के हिसाब से काफी अच्छे रिटर्न्स हैं। अगर हम बात करें स्टॉक के करंट प्राइस की तो करंटली 1750 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 1610 करोड़ की है। अगर बात करें स्टॉक के पीई रेशियो की तो वो 42 का है। अगर आप इसको इंडस्ट्री पीई से कंपेयर करते हो तो जो इंडस्ट्री का पीई है वो 61 का है। तो उस हिसाब से अगर आप कंपनी की बात करोगे तो एक फेयर वैल्यूएशन पे भी मिल जाती है। बुक वैल्यू स्टॉक की 438 रुपीस की है। कंपनी का जो Dividend यील्ड है वो 0% का है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 11.2% का है एंड वही जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो 9.15% का है। अब 12 टू 15% के बीच में आरओसीई और आरओई अच्छा माना जाता है, तो आप कह सकते हो एवरेज से थोड़ा कम कंपनी का आरओसीई और आरओई हमें देखने को मिलता है। फेस वैल्यू स्टॉक की टेन रुपीस की है एंड वही जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो 0.47 का है, जो कि काफी अच्छा है। कंपनी के ऊपर में ज्यादा डेट यहाँ पे मौजूद नहीं है। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। हम सिंपली लास्ट वन ईयर को यहाँ पे कंपेयर करने वाले हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कंपनी की सेल्स की। तो जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी की सेल्स 568 करोड़ की थी, वहीं 2023 के अंदर में बढ़ करके 607 करोड़ पे आ चुकी है। तो लास्ट वन ईयर के अंदर कंपनी की सेल्स के अंदर हमें काफी शानदार ग्रोथ देखने को मिला है। अगर हम बात करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट 82 करोड़ का था, वहीं 2023 में ये बढ़ करके 92 करोड़ पे आ चुका है। तो कंपनी की सेल्स के साथ साथ में ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी हमें एक शानदार ग्रोथ यहां पे देखने को मिल रही है। अगर हम बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी का नेट प्रॉफिट 35 करोड़ का था, वहीं 2023 के अंदर में भी जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है वो सेम है 35 करोड़ का। तो ज्यादा हमें यहाँ पे बिल्कुल भी आप कह सकते हो इंक्रीमेंट नेट प्रॉफिट के अंदर देखने को नहीं मिला, जो कि आप थोड़ा सा इसे नेगेटिव कह सकते हो। बट इसका मेन रीजन आपको बता देता हूं। पहला रीजन यह है कि 2022 के अंदर में जो कंपनी की अदर इनकम थी वो 9 करोड़ की थी एंड वही 2023 में वो सिर्फ 4 करोड़ की थी। तो कंपनी की जो अदर इनकम है वो डिक्लाइन हुई है। साथ ही साथ में कंपनी ने जो है 2% एक्स्ट्रा टैक्स पे किया था 2022 के अंदर में, तो इस वजह से जो है इस बारी कंपनी को जो प्रॉफिट है वो ज्यादा नहीं हुआ है पिछले ईयर से, बट हाँ कम से कम कंपनी का प्रॉफिट जितना था उतने पे मेंटेन्ड है, नीचे भी नहीं आया है। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। तो हमारे पास में यहाँ पे जून 2023 वाले क्वार्टर का लास्ट डेटा है, जिसके अकॉर्डिंग प्रमोटर्स के पास में 43.81% का स्टेक मौजूद है। फॉरेन इंस्टीट्यूशंस को अगर आप देखते हो तो हर थोड़ी थोड़ी देर में अपना स्टेक बढ़ाते जा रहे हैं एंड 7.12% पे इनका स्टेक आ चुका है। सेम डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस भी अपना स्टेक हर क्वार्टर में थोड़ा थोड़ा इंक्रीज करते जा रहे हैं एंड 13.84% पे जो है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस का स्टेक आ चुका है। अगर हम बात करें पब्लिक यानी कि रिटेल इन्वेस्टर्स की, तो इनके पास में 35.2 परसेंट का स्टेक मौजूद है। All over share holding pattern हमें फेयर देखने को मिल जाते हैं। अब आइए बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है शैली इंजीनियरिंग प्लास्टिक्स लिमिटेड। इस कंपनी का जो एनएसई कोड है वो है S H A I L Y. And वहीं अगर हम बात करें कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की, तो कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है टेन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स हैं तो आपके जो दो स्टॉक्स हैं वो टोटल में दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। आप ये भी कह सकते हो आपका जो हर एक स्टॉक है वो पांच स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो अभी तक अपकमिंग में है। अब कंपनी की तरफ से जैसी कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आता है एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट को लेके, मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.